आज हम आप सभी के लिए लेकर आए हैं navratri स्पेशल रेसिपी। इस रेसिपी को बनाना बहुत ज़्यादा आसान है और एक बार मतलब नवरात्र में आप इसे बनाकर खा लिए ना तो पूरे नौ दिन इसे एक टाइम ज़रूर आप खाना पसंद करेंगे, क्योंकि इससे पेट तो भर जाता है लेकिन मन नहीं भरता है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है और हेल्दी तो है ही। चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना इस पराठे को स्पेशल चटनी के साथ। ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है और इसमें बहुत कम तेल का इस्तेमाल हमने किया है बनाते वक्त। तो चलिए स्टार्ट करते हैं रेसिपी बनाना। इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर ले लिया है sabudana. साबूदाने को भिगो लेना है, जैसे कि हम साबूदाने के वड़े के लिए साबूदाने को भिगोते हैं ना, उस तरीके से। अब हम लेंगे एक बड़े साइज का आलू और उसे छील करके बढ़िया से ग्रेट कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने दो छोटे-छोटे मीडियम साइज के आलू लिए थे, अगर बड़ा साइज होगा तो एक आलू इनफ है एक कप साबूदाने के लिए। तो ये रहा हमारा sabudana और इसमें हम डाल देंगे ग्रेटेड आलू को। अब इसके अंदर जाएगा थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा मिर्च, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता, स्वाद अनुसार सेंधा नमक डालेंगे। अगर आप नमक खाते हैं तो सेंधा नमक डालिए। तो ये गया सेंधा नमक इसके अंदर और इन सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। सिर्फ और सिर्फ इसमें हमने पांच इंग्रेडिएंट का यूज़ किया है नमक को लेकर। और अब इसमें डाल देंगे एक छोटा चम्मच भुना हुआ मूंगफली का पाउडर, यानी कि पीनट पाउडर डाल दिया है। दो छोटे चम्मच डाले हैं मैंने, आप एक चम्मच या दो चम्मच, मतलब जैसे आपको पसंद हो उस हिसाब से डाल सकते हैं। अगर नहीं पसंद है तो उसे स्किप भी कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर देना है और पाँच मिनट के लिए साइड में रख देंगे और उसके बाद हम इसके पराठे जो हैं बनाकर रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पर तवे को गर्म होने के बाद थोड़ा सा मैंने तेल लगाया, अच्छे से स्प्रेड कर लिया तेल को। तवा बढ़िया सा गर्म है और गर्म होने के बाद जो फ्लेम है ना उसे बिल्कुल धीमा कर दीजिएगा, यानी कि स्लो फ्लेम कर दीजिएगा। और उसके बाद इसे इस तरीके से फैला देना है। चम्मच की मदद से फैला सकते हैं, नहीं तो आप हाथों की मदद से फैला सकते हैं। बहुत ज़्यादा पतला या बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है, जैसे आप देख रहे हैं ना वीडियो में वैसा रखिएगा, तभी ये मतलब अच्छे से सॉफ्ट रहेंगे। और इसे ढक देना है दो मिनट के लिए। अच्छे से जब ड्राई हो जाएगा ऊपर का परत, उसके जो ऊपर का लेयर है अच्छे से ड्राई हो चुका है, कलर चेंज हो चुका है, तो इस समय हम इसे पलट देंगे। और पलटने के बाद दूसरे साइड से भी थोड़ी देर के लिए हम पका लेंगे, क्योंकि ये ऑलमोस्ट पक चुका है। बस अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आने देंगे। यहाँ पर देख सकते हैं ऊपर से हल्का सा क्रिस्प क्रिस्प हो चुका है। तो अब ये परफेक्टली आ, मतलब कि पक के रेडी हो गया हमारा पराठा। तो इसे हम साइड कर लेते हैं और एक और पराठा फटाफट से आपको मैं बना करके दिखाती दिखा देती हूँ। थोड़ा सा तेल, आप तेल अगर नहीं खाते तो घी भी यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा घी लगा लीजिए और उसके बाद हाथों की मदद से मिश्रण को अच्छे से फैला दीजिए। बहुत ही इजीली ये फैल जाता है। ये देखिए यहाँ पर हमने अच्छे से फैला दिया है और फिर इसे हम पकने देते हैं, ढक देंगे। ढक करके डेढ़ से दो मिनट के लिए अच्छे से पकने देंगे और उसके बाद सेम प्रोसीजर पलट करके इसे गोल्डन ब्राउन कलर का होने देंगे और उसके बाद इसे हम निकाल लेंगे। तो अच्छे से ऊपर से ड्राई हो चुका है। अब इसे हम पलट देते हैं।
और पलटने के बाद आप देख पा रहे हैं बहुत ही बढ़िया तरीके से पराठों को गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है। तो इसे निकाल लेते हैं और फटाफट से अब हम vrat special चटनी बना लेते हैं। तो चटनी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने भुने हुए मूंगफली ले लिए हैं, थोड़े से डाल देंगे इसमें फ्रेश धनिया पत्ता, थोड़ा सा डालेंगे हरी मिर्च स्वाद के अनुसार, जितना मतलब तीखा पसंद करते हैं उस हिसाब से। और अब इसमें हम डाल देंगे नींबू का रस, मतलब कि पाँच से छः बूंद, बहुत ज़्यादा मत डालिएगा नहीं तो खट्टा हो जाएगा ज़्यादा। तो बस इसमें गया अब नींबू का रस और सेंधा नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। और अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल करके फटाफट से मिक्सी में हम चला लेंगे। इस नाश्ते को बनाने के लिए ना मुश्किल से आपको 10 मिनट का समय लगेगा और बहुत हेल्दी हेल्दी टेस्टी नाश्ता बन के रेडी हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारा व्रत वाला चटनी भी बनकर रेडी हो गया है। तो चलिए फटाफट से अब हम प्लेट में इसे निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर हमने प्लेट में पराठों के साथ बहुत ही टेस्टी वाला चटनी निकाल कर रेडी कर लिया है, यानी कि सर्व कर दिया है। तो आप इसे बनाइए नवरात्रि में, बहुत ज़्यादा मतलब इसे बनाकर भी रख सकते हैं और फिर बाद में खा सकते हैं। ये बिल्कुल भी मतलब कड़क नहीं होता है और बहुत सॉफ्ट नरम बना रहता है, एकदम मज़ा आ जाएगा खा के आपको।